Kaise hain aap Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और बात करेंगे मार्केट की, क्या हाल चल रहे हैं, क्या अपडेट्स आ रही हैं, इंपॉर्टेंट जितनी भी अपडेट हैं, क्योंकि मार्केट में हर एक अपडेट बहुत ज़रूरी है। अगर हम शुरुआत करेंगे bitcoin से, bitcoin की अगर बात करें तो bitcoin में फिर से थोड़ी सी हमको ग्रीनरी देखने को मिल रही है। और जैसा हमने कहा था कि bitcoin यू टर्न ले सकता है, फटाफट यू टर्न लिया bitcoin ने 25,300 से 27,300 पे गया, क्योंकि 2,000 डॉलर का डंप और क्विक 2,000 डॉलर का पंप, तो थोड़ा सा मार्केट नीचे आया, ठीक है। लेकिन आज की जो कैंडल अगर आप देखोगे फिर से वो ऊपर की तरफ बनती हुई दिख रही है, लेकिन अभी क्लोजिंग में यहाँ पे कुछ घंटे हैं, मॉर्निंग में क्लोजिंग होगी, डेली क्लोजिंग। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि क्या, क्या bitcoin इस बार जो 3-4 दिन रह चुके हैं, जितने भी दिन रहते हैं 13-14 जून, क्योंकि आपको पता है सीपीआई और एफओएमसी आने वाला है, तो क्या इन 3-4 दिनों में bitcoin अच्छा गेम कर पाएगा और क्या 30,000 के लेवल सीपीआई डेटा से पहले और एफओएमसी से पहले हमको दिखा पाएगा। और जिस तरह हमने मार्च में गेम देखा था, सीधा 19,000 पे आए थे, 19 से 25,000 भी तोड़ दिया था सीपीआई डेटा जिस दिन आया। तो एक्सपेक्टेड ये है कि जो मार्च मंथ में गेम हुआ था, क्योंकि मार्च मंथ की मैं ज़्यादा बात करता हूँ, वो ना क्वार्टर वन का कौन सा मंथ था, लास्ट मंथ था। ऐसे ही जून जो मंथ है जो अब चल रहा है, ये क्वार्टर टू का लास्ट मंथ है, तो वही मार्च वाली पिक्चर हम देखने को मिल सकती है हमको, ठीक है। और तीस हज़ार डॉलर bitcoin डेफिनेटली इस मंथ हमको हिट करता हुआ दिख सकता है, ठीक है। अगर जो सीपीआई और एफओएमसी भी मार्केट के लिए अच्छे आए नंबर, तो भैया फिर तीस हज़ार जो इकतीस हज़ार का लेवल लगाया वो हम पैंतीस हज़ार तक भी जाते हुए देख सकते हैं जून एंड तक, है ना। तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट मंथ है और थर्टीन फोर्टीन जून बड़ी इंपॉर्टेंट। तो सबसे पहले हम बात करेंगे स्टॉर्ज के बारे में। जून मंथ की लिस्ट में हमने इस कॉइन को रखा था। अगर आपने उस टाइम पे इन्वेस्टमेंट किया होता स्टॉर्ज के अंदर, तो भैया आज 25% तक प्राइस बढ़ चुके हैं स्टॉर्ज के। थोड़ा सा लेवल नीचे ज़रूर गया 0.26 डॉलर पे। अगर आप हाई देखोगे स्टॉर्ज का 0.33 डॉलर्स का है, और एक अच्छा खासा 25% नॉट अ बैड नंबर, ठीक है। जून मंथ की लिस्ट में रखा था और बखूबी वो करके दिखाया है स्टॉर्ज ने। अभी भी 5% आपको ग्रीन में देखने को मिल रहा है, क्योंकि ऑलरेडी 24 आवर से पंप हो रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हो बैक टू बैक जो है ग्रीन कैंडल्स यहाँ पे अभी फ़िलहाल जो है लेवल्स थोड़े से 33 से 32 पे चल रहे हैं।
तो नेक्स्ट हम बात करेंगे worst performing large cap project in a recent market downturn. SEC की वजह से मार्केट में एक अच्छा खासा डंप देखने को मिला 2000 डॉलर का। बहुत सारे कॉइन अच्छे खासे डंप हुए हैं ना, 10 से 20% और कुछ उससे भी ज़्यादा डंप हुए थे। और अगर आप देखो किन की परफॉर्मेंस इतनी बैड रही, जो टॉप 100 में आते हैं, अच्छे लार्ज कैप क्रिप्टोज हैं, यानी अच्छा पैसा इन cryptocurrencies में लगा हुआ है। तो पहला आता है सुई, उसके बाद Conflux, Algorand, Trust Wallet token, Pepe, the Graph, Polygon Matic, Flow, BNB और गाला। ये कुछ ऐसी क्रिप्टोज हैं जिन्होंने अच्छे खासे डंप दिखाए। और सब अगर आप देखो 21% सुई टूटा, 22% कॉन्फ्लक्स, 14% एल्गोरेंड, है ना, सबके नंबर बड़े बड़े ह्यूज हैं और सब 10% से ज़्यादा टूटे हैं। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे list of crypto currencies considered as securities by SEC. SEC की जहाँ तक हम बात करते हैं, कौन सी cryptocurrencies जो हैं एज सिक्योरिटी, कौन सी लिस्ट है और कितनी लंबी लिस्ट है और कौन कौन से क्रिप्टो हैं, है ना। List of crypto currencies considered as securities by SEC। अगर आप देखो बहुत लंबी लिस्ट है। BNB आता है इसके अंदर, Near Protocol, XRP Ripple, Sandbox, AMP, Mango, DFX Finance, HT Real Estate, Kin, Terra Luna Classic यानी USTC आप बोल सकते हो, लूना क्लासिक नहीं है, टेरा क्लासिक है। और कार्डेनो है, एल्गोरेंड है, OMG network है, और डरीवा डाओ है, हाइड्रो है, Solana, Decentraland, COTI, Naga, Ethereum Max, Polygon, Axie Infinity, Power Ledger और LBRY credits, Paragon, Tron TRX, Flow. बहुत लंबी लिस्ट है और जब तक मामला चल रहा है, जब तक लॉ सूट चल रहा है, तो इन क्रिप्टोज पे भी आपका जो है एक तरह से आपको पता होना चाहिए कि कौन सी एज सिक्योरिटीज़ हैं। मिरर प्रोटोकॉल, एयर टोकन है, Binance USD, BUSD है, LUNC है, रैली है, रारी है, बैक्सी है, कॉस्मोस है, bit torrent, LCX, salt, bit connect, Toncoin है, चिलीज है, वोयाजर, मोनोलिथ है, लॉक और ICP भी इस लिस्ट में, डैश, टेरा लूना। तो ये कुछ ऐसी cryptocurrencies हैं, आप देखो आपके फाइल कॉइन भी इसके अंदर मिल जाएगा, FTX coin भी। तो बहुत लंबी लिस्ट है, बहुत सारे कॉइन्स हैं। अगर हम देखें तो 50 कॉइन्स हैं ये जो इस टाइम पे आप देखो 55 cryptocurrencies टोटल है ना, 55 cryptocurrencies.
तो नेक्स्ट हम बात करेंगे shiba inu की। shiba inu अपने मेटावर्स पे फोकस कर रहा है इस टाइम पे, और कल हमने बात की थी कि रॉकेट पॉन्ड को यहाँ पे रिलीज़ करने वाले हैं। इनका प्रोजेक्ट है मेटावर्स के अंदर और उसका जो ट्रेलर है वो आज इन्होंने यहाँ पे लॉन्च कर दिया, लाइव कर दिया। ये ट्रेलर आप देख सकते हो, इसको शेयर करेंगे Telegram Channel पे। और welcome to the rocket pond trailer, है ना, और ब्लॉग आर लाइव. तो मेटावर्स का सब पहला जो प्रोजेक्ट है रॉकेट पॉन्ड, उसको यहाँ पे जो है एक तरह से ट्रेलर दिखाया गया है किस तरह से मेटावर्स के ऊपर काम कर रहा है shiba inu, ठीक है। इसके अलावा अगर हम इस ट्रेलर की जहाँ तक बात करते हैं तो सिंपली इनक्रेडिबल, इनक्रेडिबल कह दिया यहाँ पे सातोशी कुसामा ने, जो shiba inu के करता धरता है वो यहाँ पे इनक्रेडिबल कह रहे हैं इस ट्रेलर को। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे टीथर गोल्ड के बारे में। Tether gold now accepted as payment on Uquid. तो किस तरह से क्रिप्टो को, bitcoin हो, स्टेबल कॉइन्स हो, टॉप की जो क्रिप्टोज हैं उनको अच्छा एडॉप्शन मिल रहा है। और Tether operation limited announces the acceptance of Tether gold, X A U T भी आप इसको बोल सकते हो, as payment method on Uquid. तो एक नई जगह जो है, और ये यूक्विड, यूक्विड की जहाँ तक मैं बात करता हूँ, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है और offer over 120 million physical, digital and NFT product. तो ऐसी बड़े बड़े प्लेटफॉर्म पे क्रिप्टोज एक्सेप्ट हो रहे हैं और इस बार जो एक्सेप्टेंस मिला है वो टीथर गोल्ड को मिला है। तो नेक्स्ट अपडेट है regulator uncover Binance billion of dollar transaction through US bank, है ना। एसईसी का प्रॉब्लम बढ़ता जा रहा है। और जहां तक हम बात करते हैं, a new filing from the US Security and Exchange Commission suggest that Binance move billions of dollar in customer fund through Signature Bank and Silvergate Bank. ये दोनों ही बैंक डूब चुके हैं इस साल की स्टार्टिंग में यूएस के अंदर, और इन बैंक से जो है Binance का लेन देन हुआ है बिलियंस ऑफ डॉलर का, है ना। ये कहीं ना कहीं एलिगेशन लग रहा है। और बहुत crypto friendly US firms that failed in March, और ये दोनों ही मार्च में डूब चुके हैं। ये दोनों ही बैंक, चाहे सिल्वर गेट हो चाहे सिग्नेचर हो। लास्ट एंड फाइनल अपडेट है आर्बिट्रम की तरफ से। Hey Arbinauts and Circle is launching USDC natively on Arbitrum on June eight. आज जो है एक अपना नेटिव जो यूएसडीसी है सर्कल का, है ना, वो कहाँ पे लॉन्च किया है सर्कल ने? आर्बिट्रम के ऊपर। तो आर्बिट्रम को काफ़ी अच्छा एक तरह से मार्केट के अंदर एक अच्छी पोजीशन आर्बिट्रम ने भी बना लिया जब से Binance के ऊपर आया है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड।
बाकी अपडेट नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना। और किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।